तो गाइस TrueCaller का तो आप सबको पता होगा TrueCaller हम बेसिकली यूज किया करते थे कि यार आपको कोई unknown person कॉल करता था और आप देखना चाहते थे कि यार कौन ये बंदा मुझे कॉल कर रहा है तो आपको TrueCaller को यूज करते थे लाइक उनका phone number उनका name उनका address यूज कर रहा था दूसरे users को बताने के लिए कि ये बंदा फलाना जगह से belong करता है और इसके पास ये number है इसका name ये है तो आप भी रहान होंगे कि आपने TrueCaller की आज तक application यूज की लेकिन आपका name आपके data को यूज करता था और अपने users को बताया करता था कि ये बंदा इस number का फलानी जगह से belong करता है और इसका ये name है तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बिताने जा रहा हूँ कि आप TrueCaller से अपना data कैसे remove कर सकते हैं तो आप TrueCaller के उपर रहा है तो आप TrueCaller के उपर अगर registered है तो आप कैसे आप हमेशा के लिए TrueCaller से अपना name जो है वो remove कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो में जुड़े रहेगा वीडियो आपने अंटक देखनी है वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों रिक्वेस्ट है कि आपने अगर हमारा ये चैनल TechSport अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो जैनको सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकन पर लाज़मी प्राइस कीजिएगा ताक आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको गायरगी से मिलते रहें तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको मैं बताता हूं कि आपने Truecaller से अपना सारा डेटा कैसे रिमूफ करना है अपना नेम नंबर कैसे रिमूफ करना है तो दोस्तों मैं हूँ बैज और आप देखेंगे टेक्सपोर दोस्तों अमीद करते हूँ आप सब ख़यात से होंगे तो true color तो वैसे पाकिस्तान में बिल्कुल भी नहीं चल रहा जैसे कि आप लोग को मलूम होगा कि true color वैसे पाकिस्तान में बैन है तो true color को इस्तमाल करने का अगर आप जादे ही शौक रखते हैं आप बैगरोंड पर VPN चला के रखें अपने सेलफोन के तो आप true color को यूज कर सकते हैं तो वैसे आपको मैं true color भी चला के दिखा लेता हूँ कि यह पाकिस्तान में बैन है तो यहाँ पे पाकिस्तान में true color नहीं चल रहा आप जो मर्जी कर लें आप get started के पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं कि just loading ही करता रहता है इसके लावा यह कुछ भी आगे इसका कोई interface नहीं आता और अगर आप अगर आप इसको use करना चाह रहे हैं तो आपको इसके लिए VPN लगाना पड़ता है तो आप देख सकते हैं कि मैंने बिना VPN के true color on किया है तो आपको सामने just loading ही करता रहे इससे आगे कुछ भी true color का इंटरफेस नहीं आएगा आप इसको open ही कर सकते है आप इसको use नहीं कर सकते है free VPN आप कोई भी download कर लें आपने कोई भी IP लगा लेने है VPN की मेरे पास paid VPN है तो मैं paid VPN यूज कर लेता हूं ऐसा इसमें कुछ नहीं है कि आप फ़र्द अगर free VPN है तो आप true color नहीं यूज कर सकते हैं आप अगर free VPN भी यूज कर रहे हैं तो आप free VPN भी लगा के आप अपने true color को use कर सकते हैं तो आपने कोई भी IP जो है अपने cell phone के अंदर लगा लेनी है VPN से जब आपका VPN connect हो जएगा तो आपने true color को tab on करना है true color को जब आप on करें तो आप देख सकते हैं कि यहां पर आप आपको get started का दुबारा option दे रहा है आप इस पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आगर वो loading कर रहा है तो guys, आप देख सकते हैं कि वीपिन लगाने के बाद आपको True Color next page के उपर ले गया है और आपका True Color ओपन हो गया है अगर आप True Color के पर New User है तो आप इसको as a new user भी उज़ कर सकते हैं लेकिन आपको पाकिसान में इसके लिए VPN लगाना होगा वीपिन लगाएंगे तब भी आप इसको यूज करेंगे मैं इसका पुराना यूजर था तो मेरे पास ये अल्रडी ओपन हो जेगा कि मुझे इसकी रिजिस्ट्रेशन करने की ज़ूरत नहीं है तो आप देख सकते हैं कि वीपिन लगा के ट्रू कॉलर ओपन हो चुका है अब सेट्स आ रहींगी तो आप पास यहां डिफरेंट सेट्स के ओप्शन आ जेंगे आप देख सकते हैं कि आपके पास से कन् लास्ट अपशन प्राइवसी सेंटर का आ रहा है आपने प्राइवसी सेंटर के ओपर क्लिक करने तो आपके पास यहां अपना पुराना डेटा डाउनलोड करना चाह रहे हैं, पुराना डेटा भी डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आप अपना यहां से प्रोफाइल प्राइवेट करना चाह रहे हैं, वो भी आप यहां से कर सकते हैं, अगर आप अपने अकाउंट को डियक्टिवेट करना चाह रहे तो आपके पास यहां नया option आपको शो करवा देगा by deactivating your account your data will be deleted, do you wish to continue तो आपने simple yes कर देना yes करने के बाद वो यहां पे आपको एक और pop-up देगा कि अगर आप इसको वाकि डिलीट करना चाहरे हैं तो आपका overall data true caller से चाहे वो आपका name या कोई भी information हो वो हमेशा के लिए डिलीट हो जएगी तो आपने क्या करना है simply yes के पर क्लिक कर देना अब आप yes के पर क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि जो true caller है वो overall आपके data को true call से रिमूब कर देगा इसमें थोड़ी सी processing में देर लगेगी लेकिन साथ ही आपको जो overall account है उस number का वो डिलीट हो जएगा आपकी कोई भी information true caller के उपर आप मुझूद नहीं है आपका true caller का account हो डिलीट हो चुक है अब आप जिसको भी call करेंगे message करेंगे अगर वो true caller पर आपको search करेंगा तो आपका name आपका bio data कुछ भी नहीं उसको देखने को मिलेगा तो यह simple सी trick थी जिसको यूज करके आप true caller के account को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं कोई मुश्किल काम नहीं है अगर true caller आपका नहीं चल रहा है तो आप VPN का यूज कर सकते हैं VPN लगा के कोई भी IP लगा के IP से मुराद चाहे आप USA की IP लगा ले चाहे England की लगा ले आप IP लगा के अपने account को डिलीट कर सकते हैं तो दुस्तर अगर वीडियो आपके लिए बेनिफिशल साबित हुई हो तो आपने लाइक के बटन पर जुरूर प्रेस कर देना है सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकन पर लाजमी प्रेस कीजिएगा इंशाले मिलेंगे नेक्स वीडियो में अपना बहुत सरा ख्याल रखिएगा लाफिज